अज में ग्रेवी वाली चिकन लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है यह इतना जल्दी बन जाता है उतना ही टेश्टी तैयार होता है तो फ्रेंड्स अगर आज की मेरी यह चिकन की रेश्पी आपको पशंद आए तो मेरे चैनल क लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए सेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए तो चलिए आज हम ग्रेवी वाली चिकन बनाना शुरू करते हैं ग्रेवी वाली चिकन बनाने के लिए हमने जो इंगिडेश्टी आज है वो है एक किलो चिकन जिसे हमने मेडियम साइज की पीश कट वाले हैं और धोली ही है आधा किलो प्याज को हमने बारिक से काट लिया है चार बड़े टमाटर को बारिक बारिक चॉप कर लिया है साथ हड़ी मिर्च को बीच से काट लिया है दो बड़े चमच अद्रक चिकन मसाला हुम जा देंगे क्योंकि हमें ग्रेवी वाली चिकन बनानी हैं धनिया पॉडर, ब्लैक पेपर, हल्दी पॉडर, लाल मिट पॉडर, जीरा पॉडर, नमक, कस्तूरी मेथी, तेल और धनिया पद्दा फोड़न के लिए हम एक चम्मच जीरा, एक बड़ी वाली इलाजी, साथ से आठ लॉग, तेज पत्ती और चाल लाल मिर्च को लिया है अब हम गैस के तरफ चलेंगे तो गैस पे हम एक प्रेसर कुकर चलेंगे, ये चिकन हम प्रेसर कुकर में बनाएंगे और गैस को हम और कर लेंगे प्रेसर कुकर को हम अच्छे से गड़म होने देंगे तो कुकर अपना गड़म हो चुका है, अब हम सबसे पहे इसमें डालेंगे तेल तो आप जोग तेल खाते हैं, यो यूज कर सकते हैं तेल को हम अच्छे से गड़म होने देंगे अब हम उसमें डालेंगे तेज पत्ती, जीरा, डाल चिंगी, बड़ी लाइची, लॉंग और मिर्च के डंठर को हम निकालके इसे भी डाल देंगे और सबको अच्छे से तरकने देंगे फोरन का कलन ब्राउन हो चुका है, हमें इसे काला नहीं हुने देना है, अब हम इसमें डालेंगे कट्या हुआ प्याज, तो हम इसमें एक साथ में प्याज को डाल देंगे और इसे पांच से से मिनट तर यानि जब तक प्याज अपना ब्राउन नहीं होता है, तब तक हम इसे भूनेंगे और हम वीच मिच में सलाज सलाकी से भूनेंगे, तो तले में लगे नहीं, तो हमने दस मिनट तक प्याज को तेज फ्लेम पे भूना है, अब ध्यान से देखिए अपना 50% प्याज गर चुका है, अब हम इस इस टेज पे डालेंगे अधरक लहसुन प्याज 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 का पेश्ट, तो हम दो बड़े चमस अधरक लहसुन का पेश्ट डालेंगे, एक बाद आप्याज देजिएगा, ये सारे इंग्रिडियन्स हम एक किलो चिकन के लिए डाल रहे हैं, तो आप जितना चिकन लें, उसके अनुशार क्वांटिटी थोड़ा कम जादा कर सकते हैं अब हम प्याज के साथ अधरक लहसुन कोड़ी, पांच मिनट तक अच्छे से चलाते हैं फेव धूनेंगे हमने इसे चलाते हुए 15 मिनट तक धूना है, तो प्याज लहसुन अपना गल चुका है, अब हम इसमें खटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और साथ में हम डालेंगे इसमें हल्दी पौडर, तो यहाँ पे हम एक चमच हल्दी पौडर डाल रहे हैं और लाल मिर्च पौडर, तो हम लाल मिर्च पौडर दो चमच डालेंगे क्योंकि चिकन थोड़ा स्पाइसी ही अच्छा लगता है और दो बड़े चम्मच हम धनिया पौडर डालेंगे और तीन से चार मिनट तक हम इसे लैसुन प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे अब हमें ठीकन मशाला को कंटिन्यू चलाते रहना है नहीं तो ये तले में लग सकता है तो हम इसे चलाते हुए भूनेंगे देखिए कितना सुंदर कलर आया है मशाला भून लेंगे अब हम इसमें टमाटर डालेंगे तो टमाटर डालके हम इसे आच से दस मिनट तक अच्छे से भूनेंगे 20-20 में हम इसे चलाते रहेंगे तो अब भ्यान से देखिए टमाटर को हम तब तक भूने हैं जब तक यह बिल्कुल गल्ग चुगा है प्याज लहसून टमाटर सब गल्ग गया हैं अब हम इस स्टेज पर डालेंगे अपना चिकन तो हम धीरे से चिकन को छोड़ देंगे और मसाले के साथ हम इसे अक्से से भूनेंगे यसी चलाते हुए हम चिकन को भूनेंगे ज्यान से देखिए मसाला का कितना संदर पोटी हो गया है चिकन पे तो हम इसे तीन से चार मिनट तक चला चला के अक्से से भूनेंगे और शाथ में हम डालेंगे बाकी के स्पाइसिस, तो हम अभी नमक डालेंगे, नमक हम अपने स्वाद के अनुशार डालेंगे, एक चम्मच हम जीरा पॉडर डालेंगे, एक चम्मच ब्लैक पेपर डालेंगे, और दो बड़े चम्मच हम चिकन मसाला डालेंगे, और सब को हम अच्छे से चला लेंगे इसे चलाते हुए हम भूंदे रहेंगे जब तक कि मसाला मीख्ष न हो जाए चिकन को चला चला के हमने अच्छे से भूल लिया है तो आप देखिए चिकन का कलर कितना सुन्दर आया है अब हम इसमें पानी डालेंगे तो अगर आपको गाड़ी ग्रेवी खाने हो तो ये आपके लिए फड़ फेक्त है लेकिन हम इसमें एक लास पानी डालेंगे तो हम ए इससे बहुत बढ़िया तेश्ट आता है और सबको हम अच्छे से मिला देंगे तो देखिए अभी ग्रेवी इतनी गाड़ी है अपनी अब हम पेशा कुकर की धकन को लगा देंगे और एक सिट्टी आने तक हम इसे पकने देंगे ध्यान रहे चिकन एक ही सिट्टी में पक जा हमें ज़्यादा नहीं पकाना पड़ता है एक सिट्टी आ चुकी है अब हम गैस को बंद कर देंगे और जब तक इसका प्रेसर निकलेगा अब तब तक हम धकन को लगाएं तो आप ध्यान से देखिए चिकन का कितना सुन्दर कलर आया है अब हम एक फोक से चिकन को चेक कर लेंगे तो ऐसे हम चिकन में तबाएंगे चिकन अपना अच्छे से पक चुका है अब हम इसके उपर फोड़ा साथ धनिया पस्ता डालेंगे और एक बाड़ी से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब ये अपनी चिकन ग्रेवी बनकर तयार है मशालेदार ग्रेवी वाली चिकन कड़ी बनकर तयार है इसे खाने में बड़ा ही श्वाद आता है तो फ्रेंट आप भी इसे बनाएए और टेस्ट कीजिए अगर आज की मेरी ग्रेवी वाली चिकन ग्रेश भी आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेयर कीजिए और कमिन करना मत भूलिए धन्यवाद